Q.356 में क्या दिया है कि B plus C equal to AX, C plus A equal to BY and A plus B equal to CZ और हमें जो value चाहिए 1 by 9X plus 1 plus 1 by Y plus 1 plus 1 by Z plus 1 अभी आप देख सकते हैं कि यहाँ पे अपने पस्ट 3 equations है या 6 variable है तो आप 3 variable का value कुछ भी put कर सकते हो कुछ भी का मतलब literally कुछ भी अगर आपने ऐसे put किया हमने मानलो A का value and B का value and C का value सब का value equal ले लिया ऐसा करने से X का value आजाएगा 2 Y का value आजाएगा 2 और Z का value भी आजाएगा 2 यह जो है 1 by 9 यह आजाएगा 1 by 2 plus 1 3 plus 1 by 3 plus 1 by 3 कितना आगया? आणसर आगया 1 by 9 सही आणसर C टिक करने लेकिन मानलो लेजिए आपकी जमीर आपको यह आजादी नहीं देती कि ऐसे value थम put करें तो हम क्या करेंगे? हमने X plus 1 form करेंगे B plus C का value AX है X plus 1 form करने के लिए लेफ्ट and राइट दोनों में हमने A add कर लिया तो यह आजाएगा A plus B plus C equal to X common ले लिजिए X common नहीं आएगा A common आएगा तो X plus 1 बचेगा यहाँ से क्या आ रहा है? 1 by 1 plus X equal to A divided by A plus B plus C जैसे 1 by X का value आया है वैसे ही 1 by 1 plus Y का value आजाएगा B by A plus B plus C और 1 by 1 plus Z का value होगा C divided by A plus B plus C तो जो यह 1 by 9 1 by X plus वना गया A by A plus B plus C plus B by A plus B plus C plus C by A plus B plus C यह पूरा का पूरा आगया 1 आंसर फिर से 1 by 9 है तो आप कैसे भी कीजिए? अगर denominator में 0 अगरा कसी नहीं आ रहा है तो आंसर सेम ही आएगा और आंसर है 1 by 9 तो फिर मिलेंगे अगले वीडियो में एक नए question के साथ तो आप क YOUR नहीं पूरा करें पूरा एक करते हैं आंसर बारे की आप पूरा क्पार करण है